नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 18 और 19 फरवरी के आपके राशी के महा राशी फल के बारे में शबसे पहले दोस्तों जिनका भी यह वीडियो में बर्दी दे है या फिर एंवर्सरी है आप शबी को मरत रपचे दे शारी शुप काम नहीं आप दिन दोगनी रात चोगनी दरीके करें तो एह दोसों सके शाध बात करते हैं यहाशे में गरहों के सिद्य के शुऊँग roughly क्या क्या यूग बनेंगे और इने शबी कि महत्तपुन जान कर देंगे तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल हीमिश ना करें और शुरू से लेकर अंतरता के जरूर देखें दोस्तों वीडियो के अंतर में बहुत ही अच्छी उपाई हैं तो यह आप करके इंदों को और भी ज्यादा लाबकारी बना पाएंगी उससे पहले दोस्तों यदि आप च्रण पर णें नये हैं दो दोस्तों चैनल को सबस्क्राइब कर लें खाथे बल आ 40 मिन रहेगा दोस्टों ध्यान रहे आप यह राहू कल किशमे में कोई भी शूब और महत्पुन कारे को भूल शेपी ना करें और दोस्टों चदर माई दिन शिंग राशी को प्रांद करने राशी में शुब्यों कर जाएंगे और इस दिन राहू कल किशमे शुबा के 9 बचक गर 15 मिनट रहेगा और दोस्टों इस दिन चेद्रमा जो है करने राशी पर ही सुंचार करेंगी तो आई दोस्टों बात करते ही दोस्टों वाएंगे दिश्टी से काफी अच्छा होने के साथ-साथ यह सम्मान भी प्राप्त हो सकता है दोस्तों आप में स्वासी की गए कारियों में यह समें आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है धनाचल संपती का अच्छा योग है वह दोस्तों इन दिनों में आपके सगे संबन्दियों से आपके जो संबन्द है वह ब परिवारी के सदस्यों के साथ अनबन हो सकती है वानी पर याश में आप जो यह सहीं बना रखें इससे जो परिवार में सुख सांतिया बना पाएंगे वह दूस्तों इन दुनों में आपके लिए जो समय होंगे कुछ नई परिस्तियों का सामना आपको करना पड़ सकता है यह जो समय होंगे आपके लिए अपनी भावगता पर आपको नियंतर रखना होगा यदि कोई परिशानी चल रही है तो दूस्तों वह जल्द ही हल हो जाएंगी असमंजस की सतियां यह समय हो सकती है तो बिना किसी गहन सोच विचार की कोई भी आप यह समय जो है निरले मन नहीं लगेगा करेर के चुनाव के लिए किसी का सलाह और शले लेकिन फिर भी दूस्तों यह जो समय होंगे गरहों की इस्तिती के कारण नोकरी में तरक्की के योग रहेंगे कारिश्यत में सूप समाचार आपको मिल सकता है कारियों में सफलता से आपकी आर्थिक्तिति जो है यह में मजब। होंगी दूस्तों यह में दिया हुआ धन्ज होरा आपको वापस मिल सकता हैりました कि अब यहीं देन से आपकी श्मय बचे कहीं इन दिनों में घुमने का विचार बना रहे हैं तो दोस्तों जिवनसाती के शयोग से आप बाहर की आत्रा करने में जो है सफल हो जाएंगे वह दोस्तों इन दिनों में प्रिजिनों के साथ किसी बात पर जो है तनाव उत्पन हो सकता है इन बातों का आप ध्यान रखें और तनाव उत्पन कि जब इस्तधी बन रही हो तो आप उपने वानी पर जो है स्यम रखें दोस्तों यश्र में अगर आपकी हेल्थ को लेकर बात करें तो यगर हेल्थ से कोई भी समस्या यसमें दिख रही है तो दोस्तों ततकाल किसी विश्य सगे कि आप सलाह ले दोस्तों यह जो समय होगा आपके लिए अत्यधिक तलाब होना अत्वा वसायुक तो भोजन आपको नहीं करना चाहिए अन्य था आप मोटापे का शिकार हो सकती है वह दोस्तों इन दुनों में आपका भागी शाली रंग रहेगा केसरी और भागी शाली अंक रहेगा आठ दोस्तों यहसमें गिनेजी कहते हैं कि आप पने मित्रों और प्रवार के परति अधिक निष्ठावान होंगे हमेशा कितनी लोगों के प्रति सायग होने में विश्वास करते हैं परंतु आप यदि अच्छी पैस्तिती में होंगे तो आपको किसी का माल्क दसन करना पसंद आएगा आपके पास किसी व्यक्ति दोरा रखी गई आप एक छाओं को किसी वी रूप में आप यश्मे पूरी कर सकेंगे और इसके दोरा आप उसके पास से धेर सारी सुबकामनाय के अधिकारी बनेंगे दोस्तों ये जो समय होंगे आपके लिए या अवशर खोने जैसा नहीं होगा वह दोस्तों इन दिनों में अगर आपकी वित्य स्थिती यानि धन को लेकर बात करें तो दोस्तों ये श्मे गनेश जी के अनुशार आपके लिए तनावपुर्ण लेकिन फिर भी पृत्साहन जनक दिन होगा शुवा की समय प्रेशर कम होगा लेकिन दोस्तों लंच के बाद जो अचानक से ये प्रेशर है वो बढ़ सकता है आप जो है जितना संभव हो सके अपने काम को खत्म करना चाहेंगे आपकी जो लोजिकल और एनलोटिकल छमता अपने बैतर अस्तर पर होगी और आपको काफी मदद करेंगी वह दोस्तों इन दुनों में अगर आपकी पारिवरिक जीवन की बात करें तो यह जो शमय होगे आपकी पारिवरिक जीवन के लिए आपने प्यार के शाथ प्यार भरी बात अपने शंबंद को मजूद बनाने के लिए करेंगे आपको अपने पीरिशे बदले में अच्छे जो कम्प्लिमेंट्स मिल सकते हैं यदि आप अभी तक सिंगल हैं तो दोस्तों ये जो शमय होगे आप अपने रिष्टों में एक कदम आगे बढ़ाने का शमय होगा वह दोस्तों इन दोनों में अगर आपकी आर्थिक सिती की बात करें तो ये जो आपके लिए शमय होगे पेशे के मामलों के लिए मिस्रित परिणाम देने वाला शमय होगा गिनेज जी के अनुशार ये जो समय होंगे आपके लिए कई कल्कुलेशन, एक्षेल, फाइलों के अलावा वो सब काम करेंगे जो पेसे से जुड़े हैं लेकिन आप उचीत समाधान यह समय नहीं ढूण पाएंगे दोस्तों यह जो आपके लिए शमय होंगे गिनेज जी कहते हैं कि आप बहुत ही इस्तिर होंगे और अपने लंबित काम को खत्म करने की जो है कोसिज करेंगे आपका स्वास जो है इसमे ठीक रहेगा लेकिन आप भावनोंता गुरूप से कमजूर होंगे इसलिए गिनेज जी यह ज़्यादा देर के लिए नहीं होंगे वह दोस्तों सही दिसा में इमंदारिशे उठाए गए कदम जो है निस्सी तोर पर आपके लिए लावदायक शाबित होंगे अगर आप अपनी चीजों का जो यह समें ध्यान रखेंगे तो दोस्तों उनके खोने या फिर चोरी होने के संभावना यह समें नहीं होंगी वह दोस्तों इन दिनों में आप गनेश जी पर हरी दुर्वा चड़ाने से आपका जो प्रेम संबन है और भी मदुर बने रहेंगे दोस्तों यह समें आपको कौन से महत्पुन उपाय को करना चाहिए दोस्तों आपको बदा दे हैं कि य प्रेदी मस्तक पर शुद केशर का तिलग और इत्र लगाकर ही घर्शे अपने वह उशाय पर जाएं तो दोस्तों धन की शंभावना भी बढ़ जाती है तो दोस्तों यह शमी आप इन उपायों को जरूर अपनी जोन में परियोग करें यह आपके लिए बहुत ही महत्पु और भागी शाली रहने वाले हैं